किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Dhakad agriculture में। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि लहसुन की बुआई के समय NPK बारह बत्तीस सोलह कितनी मात्रा में डालना चाहिए। अधिकतर किसान भाई NPK बारह बत्तीस सोलह का इस्तेमाल लहसुन की बुआई के समय करते हैं, तो उस समय पर किसान भाइयों से एक गलती हो जाती है कि कोई किसान तो बराबर मात्रा में बारह बत्तीस सोलह डाल देता है, परंतु कुछ किसान भाई ऐसे होते हैं जो ज़्यादा खर्चा होने के डर से कम मात्रा में NPK बारह बत्तीस सोलह का इस्तेमाल करते हैं। तो किसान भाइयों, अगर आप NPK बारह बत्तीस सोलह का इस्तेमाल लहसुन की बुआई के समय कर रहे हैं तो आपको कितनी मात्रा में इसका उपयोग करना चाहिए और इसका उपयोग करने से लहसुन की फसल में कितने फ़ायदे होते हैं, वो सभी आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो किसान भाइयों, आप लोग इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं या फिर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो किसान भाइयों आपसे हाथ जोड़कर निवेदन रहेगा, चैनल को सबसे पहले नीचे जो लाल अक्षरों में सब्सक्राइब बटन दिखाई दे रहा है उस पर क्लिक करके चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके पास में आए घंटे के निशान को भी ऑल पर सिलेक्ट कर लीजिए, ताकि जब भी नया वीडियो आए आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए और आप समय पर जानकारियाँ देख पाएँ। किसान भाइयों, लहसुन की फसल से अच्छा उत्पादन लेने के लिए नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास की ज़रूरत सबसे ज़्यादा होती है। अगर इन तीन चीज़ों में से कोई एक चीज़ मिस हो जाती है तो लहसुन की फसल से हम अच्छा उत्पादन नहीं ले पाते हैं। अब NPK बारह बत्तीस सोलह यानी कि नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास, ये तीनों एक तो फास्फेटिक अवस्था में पाए जाते हैं, फास्फेटिक फॉर्म में पाए जाते हैं और एक सल्फेटिक फॉर्म में पाए जाते हैं। अब फास्फेटिक फॉर्म क्या होता है और सल्फेटिक फॉर्म क्या होता है, तो जैसा कि जो दानेदार फॉर्म है यानी कि जिसको हम जड़ों के पास में देते हैं उसे फास्फेटिक फॉर्म वाले खाद कहते हैं। तो NPK बारह बत्तीस सोलह भी एक फास्फेटिक फॉर्म में आता है, जो दानेदार फॉर्म में आता है। किसान भाइयों, इसका उपयोग हम बुआई के समय ही कर सकते हैं। इसके बाद में हम बारह बत्तीस सोलह का अगर उपयोग बाद में करते हैं तो उसका रिजल्ट हमें इतना अच्छा नहीं मिल पाता है, तो इसका उपयोग हमें शुरुआत में ही करना चाहिए। अब इसके अंदर नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास बारह बत्तीस और सोलह इन तीनों अनुपात में पाए जाते हैं। तो अब इसका उपयोग करने से हमें फ़ायदा ये होगा कि शुरुआत में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास की पूर्ति हमारे ज़मीन में हो जाएगी। तो जब भी हम हमारा बीज ज़मीन के अंदर अंकुरित होगा, जैसे ही उसमें जड़ें बनना चालू होगी, तो उसी टाइम से नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास उस बीज को मिलना चालू हो जाएंगे, उन जड़ों को मिलना चालू हो जाएंगे, जिससे शुरुआत से ही जड़ों का काफ़ी अच्छी तरीके से विकास होगा। इसके अलावा पौधे की चाल बहुत ही शानदार बनेगी। अगर इन इन खादों का इस्तेमाल हम शुरुआत में नहीं करते हैं तो पौधा शुरुआत से ही कमज़ोर रहता है और आगे रोग प्रतिरोधक क्षमता भी पौधे में उतनी नहीं रहती है। तो अगर NPK बारह बत्तीस सोलह का इस्तेमाल आप शुरुआत में कर रहे हैं तो आपको 50 किलोग्राम एक एकड़ के हिसाब से शुरुआत में डालना ही चाहिए।
किसान भाइयों, बहुत सारे किसान भाई 30 किलोग्राम प्रति एकड़ भी डालते हैं, बहुत सारे 40 किलोग्राम डालते हैं, लेकिन अगर आप 50 किलोग्राम यानी कि एक पूरा कट्टा पूरे एकड़ में डालें तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा उसका रिजल्ट मिलता है। तो इस प्रकार से जब आप लहसुन की बुआई करते हैं तो NPK बारह बत्तीस सोलह को आप एक कट्टा यानी कि 50 किलोग्राम प्रति एकड़ में डाल सकते हैं। किसान भाइयों, इसके अलावा बाद में हम नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास की पूर्ति के लिए अलग अलग प्रकार के खाद डालकर उनकी पूर्ति कर सकते हैं, जैसे कि NPK उन्नीस उन्नीस उन्नीस, जीरो बावन चौंतीस, जीरो जीरो पचास, इनके माध्यम से हम इसकी पूर्ति कर सकते हैं। लेकिन ये खाद भी अलग अलग अवस्था में अलग अलग तरीके से स्प्रे किए जाते हैं। तो इनका स्प्रे हम लहसुन की, जब लहसुन तीस दिनों की अवस्था में होगी तो उसके बाद में आपको जानकारी देंगे। तो इस प्रकार से शुरुआत में बुआई के समय आप NPK बारह बत्तीस सोलह का इस्तेमाल करके अपने पौधे की चाल काफ़ी अच्छी तरीके से बना सकते हैं। किसान भाइयों, वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय जवान जय किसान।